वेलकम तु मैस्टे से का आज आपको इस वीडियो में बताने ओलो एक कस्टम रब के आवरे मीश इसके पोको EF1 में तो पोको EF1 में है वोग यहां पर इसके वीडियो में बात करने वाला हो जो कि यहां पर आपको फिफ्ट आफ मार्थ का सेकुरेटी पैच मिल चाता है और है वो क्वेशन देख सकते हो 3.3 जो कि हैं पर एक लेटेस्ट विल्ड है तो एक्च्वल में है वो को इसके ऊपर यहां पर मैं फर्स्ट बार वीडियो बना रहा हूं तो यहां पर इस वीडियो को लाहस तक देख लीजिए इस दिए कुछ इंट्रस्टिंग बात करने वाला इस रॉम के बारे में तो यहां पर इस रॉम में जो है कमाल के फ्यूजिस मिलने वाले हैं पर आपको परफॉमेंस जो है बहुत ही ज़्यादा आच्छा मिलने वाला है तो उसी के बारे में इस वीडियो में बात करने वाला हो तो पुब जी आपको किया देखने को मिलता है तो इहां पर देख सेकते हो 358,000 आपके frais पर एंड़ेड़ एटीड़ वैंश्वार्जबाक स्कोर देखने को मिलता है जिसी कि अगर आप यहां पर compare VIP 11 से तो आप भी आपको है भी सेम स्कोर देखने को मिलता है लेकिन अगर आप यहाँ पर compare करो किसी और custom ROM से अगर आप यहाँ पर compare करोगे तो यहाँ पर इस ROM में जो है कमाल का आपको यहाँ पर एड़िट वैजबाक स्कोर देखने को मिल रहा है जो कि 358,000 जो है बहुत ही अच्छी बात है इसके अंदर आपको performance जो है बहुत ही ज़्यादा अच्छा देखना को मिल जाता है camera to API enable होने कारण आप यहाँ पर Google camera भी use कर सकते हो जिसी की night mode जो है आप यहाँ पर front camera में भी मिल जाता है तो यहाँ पर में lens को थोड़ा clean कर लेता हूँ यहाँ पर देख सकते हो camera clarity जो है बहुत ही जादा अच्छा है उसके बाद portrait और यहाँ पर camera में मिल जाता है उसके बाद आप 4G recording भी कर सकते हो हो इहाँ पर आपको slow motion का भी कहाँए support कर सकते हो इसके बार जो है यहाँ पर आप 49 रृंस से जान सकते हो उसके बाद जो है इसके इनदर भी बहुत सब्सक्मिजैसिंजिसिंटा है फोके recording भी इसकных अपर आपको मिल जाता है पूर इसके इंदर आपको मिल जाता है उसके साथ साथ आपको यहां पर बाकोड स्कायन करने का आप्टिन मिल जाता है यहां पर मैं दो-तिन दिन से यूज़ कर रहा हूं पजी जो है ऐसा चल रहा है मक्कन पुरा अच्छल में हाप मैं रिस्वर्स पैक डाउनलोड नहीं किय हो तो यहां पर पपजी जो है बहुत ज़्यादा अच्छा है पर प्ले हो रहा है तो यहां पर मैं कुछ हुए इस रॉम के साथ जो कि आपर सेकेंड बार यह रॉम जो है बहुत ज़्यादा अच्छा लगा जिसी कि इसके पहले भी यहां पर मैं वीडियो बनाया था तो जो क पे देखने को नहीं मिला Actually में जो है MIUI 11 के साथ बहुत यहाँ पर मुझे तो बहुत घुसा आता है MIUI 11 यूस करने पर यहाँ यहाँ पर यहाँ जाले प्रिफर करता हूं अगर आप आप यहाँ पर देखो कितना भी अपडेट आने दो यहाँ वाई 11 का लेकिन यहाँ पर जो है वो टच इशू ऐसे ही रहता है जिसके यहाँ पर आप सड़नले आपका डिवाइस हैंगो जाता है उसके बाद टच रेस्पॉंट ही नहीं करता है यहाँ पर बहुत बार मेरे सकते हो यहाँ पर मैं Dual 4G वोल्टी मिल जाता है उसके बाद जो यहाँ पर हॉट स्पोट लोगिंगे यह वाई पर हो चुका और यहां पर मैं होट आपकर बताता हूँ हो था वाइपाइस अबने वाई-सक्राइस में आपको मिल जाता है जोखे फाइल को यहां रेस्थ कर स सकते हो इसके बाद जो एक configuration center आपको यहाँ पे status बार का customization मिल जाता है जो कि अगर आप यहाँ पे clock को hide करना चाहते हो तो hide कर सकते हो अगर आप यहाँ पर लोगों को show करना चाहते हो तो भी हाँ पर कर सकते हो brightness control जिसकी sliding दी आप यहाँ से ही brightness control कर सकते हो double tap to sleep अगर आप यहाँ पर double tap करोगे तो आपका device है यहाँ पर sleep हो जाएगा उसके बाद downloading uploading speed को आप enable कर सकते हैं कि QS header में ही तो यहाँ पर downloading uploading speed का हैं आपको मिल जाता है उसके बाद जो है auto hide आपको options मिल जाता है यहाँ पर carrier label और battery percentage को आप enable कर सकते हैं कि 723 इसको आप hide भी कर सकते हो पर संटेज अनेबल हो जाएगा status बार से कोई icon को आप यहाँ पर हटा ना चाहते हो तो यहाँ पर हटा सकते हो उसके बाद जो है HD icon को आप enable कर सकते हो 4G icon को enable कर सकते हो data disable icon वह भी आपको अगर आप यहाँ पर राइट से क्विक टोल डाउन करोगे तो क्विक पूल डाउन होगा उसके बाद यहाँ पर लेफ्टर से नॉर्मल इसको आप कर सकते हो battery estimates आप यहाँ पर देख सकते हो और यहाँ पर आपको इस्टिमेट बैटरी लाइफ नेक्स्ट टू दी आइकॉन यहाँ पर बाद बैग्रांड ओपैसिटी आप इसको जो है जीरो भी रख सकते हो जो कि यहाँ पर फुली ट्रांस्परेंट हो जाएगा उसके बा यहाँ पर फुललम्स को चेंज कर सकते हो और रशेंज कर सकते हो ऊसके बाद जोहें ब्रैट ने स्ट पर शॉप स्ट्कुंते अंधर ओंवन यहाप बाद जो है मीडिया और वर्क यहाप फी म्यूजिक वर्चॉल विच्वलाइजर उसके बाद जो पॉकिट डिच्शन उसके बाद अधिक्षिन वाइब रहे एरो वाइब्रेट यहाँ पर स्टेटस बार यहाँ यहाँ विक्विक सेडिंग उसके बाद जो है आपको यहां पर आपको सपोर्ट मिल जाता है यहां पर आपको जैक्स में मिल जाता है यहां पर आपको जैक्स में जाता है यहां पर देख सकते हो डबल टाप पिकप पोकेट यहां पर आपको कुछ जैक्स में मिल जाता है उसके बाद जो है यहां पर जैक्स में आपको यहां पर ज ब्लिंग फॉर इंकमिंग लिगिंग भॉर तो अगर आप यहां पर फ्लैश्लाइट रखना चाहते हो तो आप रख सेकते हो यहां पर फॉर्स च्लोस नोडिफिकेशन के लाब बटन यहां पर आपको पॉप्सेंस मिल जाता है उसके बाद ज्याए बैटरी सेविंग एक्शन executed when the screen is turned off, यहां पे options पर इसके अंदर मिल जाता है, यहां पर उसके बाद यहां पर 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 आपको दाइनामिक मोड का उप्शन भी मिल जाता है जिसे कि रेंगिंग इन गीमिंग मोड दो नौट चींज यहां पर वाइबरेट तेहां पर पर आपको उप्शन मिल जाता है वह वह जो की एक गेमिंग रोब में आपको चेंज कर सकते हो अगर आप δcü को करना चाहते हो तो यहांसे अनिस्टाल कर सकते हो गर आप यहां पर पर板 डिसेवल करना चाहते हो एक आपको बात कर लेता है जो की हैं पर देख सकते हogy सेबंधी 3 तो यहां पर में फभी थोडा वह यहां पर प्ले किया था फुल यहां पर यूज बता जाता हूं यहां पर देख सब्सक्राइब बहुत ही ज्यादा अच्छा है अगर आप यहां पर देखो तो स्मार्ट चार्जिंग और आपको मिल जाता है तो यहां पर यहां पर अच्छ में ऐसा कुछ बैटरी रिंग होता हुआ नहीं दिखा इसके बाद ब्रैटनेस लेवल उसके बाद ब्लू लाइट को डिसेंबल करके अपने आखो पर बच्चा पहोगे नाइट पूर्ड का यहां पर पर अच्छा है मिलेगा उसके साथ सथ आपका है पर डिबाइस हीड भी नहीं होगा यहां पर आपको custom आइकों करने का options मिल जाता है अगर आप यहां पर custom रखना चाहते हो तो custom रख सकते हो उसके बाद तो clock में आपको हैं पे Samsung टाइप उसके बाद bubbles अनलोग बेनरी आपको रख सकते हो वाल पेपर भी आपको मिल जाता है जो की एक ही वाल पेपर है और यहां पर आपको ऑप्शन जाता है लाइफ डिस्प्लेज जैसे की कलर पोफाइल आप डाइनमिक स्टेंडर रख सकते हो उस आपकोर्ण Okay अच्छल में कूल है आप rudए को यहां पर डैपी नचलरा कुटेम करट दोन सबस्क्राइब काई जिसलगे तो यह जो है अच्छा है उसके पाद यहां पर मैं बात कर लेता हूं जो कि आप पर डिस्प्ले के बाद साउंड तो साउंड यहां पर कोई प्रॉब्लम नहीं उसके बाद स्टोरेश प्रैवेसी लोकेशन और सिक्यूरिटी में आपको यहां पर फेस अनलोग को नहीं मिलता संदर इस से दिसीटर वेलगीइंग आप यहां पर ट्रैक कर पढ़ोंगे दिन पर आपने अपे क्या क्या था इसके बात डिजिटल वेलगीं Google डार इसलड़ आ पैसिस्टम के अंधर आप जो की रॉम यहां पर मैं आपको बजा डिता हूं है उसे पर यहां पर मैं डाउनलोड नहीं किया हूँ तो भी पफोमेंस बहुत ही ज़ादा अच्छा है यहां पर स्मूथ के साथ आप एक्स्ट्रीम में प्ले कर पाओगे कलर फूल यहां पर आपको बैग्नेस तक का आप्से समीजाता है यहां पर में एक टीडियम प्ले कर लेता हूँ मुझा थाद़, हाँ सक तक के लिए म prophecy धजाता हूँब 알ा ज़से नहिता है यहां besण एक्सट्रीम मेंचित ट्सक्छवां एकल्ट को टैंट प्रद्ट में लुख्गा फिए लिए में लिएे। कर दो कर दो आ कर एद कि लिव कि लिवआ लेंग लेंग लेंग‍़! लेंग 2 उेंग! झाल yourself! कर दो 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 कर कर दो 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 पे दो मेंगा कर दो कर दो कर दो पिर सğini अ ए्सपयर हो एक पैद चुङ कों तो कि अजूनी हो अरूज उजूनी है एव एव और भी इव has लोड़ में कि अधिक तो पर्फर्मेंस आप देख सकते हैं इसके अंदर आपको कैसा देखने को मिल चाता है तो रोम कैसे इंस्टॉल करें उसके ओपर यहां पर यहां पर अल्रेडी वीडियो बना चुका हूं वीडियो का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में देदूँगा इसके आपको यहां पर open.jf slash करने कोई ज़रूरत नहीं है आपको सभी गूगल का अप्लिकेशन मिल चाता है अगर आपको यहां पर कोई अप्लिकेशन मिसिंग है जैसे कि गूगल के तो प्लेस्टों से इंस्टॉल कर सकते हैं जैसे कि यहां पर गेमिंग पर्फरमेंस आपको ब बैल आकोन को देवा लिजे जैसे कि पोको यह फन के रिलेटेड बहुत सारे वीडियोस बना के बताने वाला हूँ तो अगर आप मेरे चनल पर नहीं हो तो प्लीज आप मेरे चनल को सब्स्राइब कर लिजे तो फिलाल के लिए इस वीडियो में इतना ही देखने के लिए ब